Hello dear students, welcome to our YouTube channel Medico Nursing Classes. Today we are talk about PT INR test, prothrombin time and international normalized ratio test के बारे में हम बात करते हैं। आइए आज की क्लास शुरू करते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट टेस्ट है, थोड़ा सा ध्यान से अटेंड कीजिएगा। Prothrombin time PT INR test की बात करें तो PT INR की सबसे पहले फुल फॉर्म देखते हैं। PT INR की सबसे पहले फुल फॉर्म देखते हैं तो PT की जो फुल फॉर्म है वो क्या होगी? PT की जो फुल फॉर्म है वो क्या होगी? सबसे पहले प्रोथ्रोम्बिन टाइम, प्रोथ्रोम्बिन टाइम। और INR की फुल फॉर्म देखें तो INR की जो फुल फॉर्म है वो क्या होगी? International, international normalised, normalised ratio. ये होती है PT I INR की फुल फॉर्म। ठीक है, तो हम बात करते हैं कि प्रोथ्रोम्बिन है वो एक क्या है? क्लोटिंग फैक्टर है। प्रोथ्रोम्बिन क्या है? एक हमारा क्लोटिंग फैक्टर है, याद रखिएगा। प्रोथ्रोम्बिन क्या है? एक क्लोटिंग फैक्टर है, क्लोटिंग फैक्टर है। प्रोथ्रोम्बिन क्या है? एक इंपॉर्टेंट क्लोटिंग फैक्टर है। और प्रोथ्रोम्बिन है वो क्या है? Vitamin K dependent clotting factor है। स्टूडेंट इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा। क्वेश्चन आ सकता है कि which is, which clotting factor is known as vitamin K dependent clotting factor, that is prothrombin. Prothrombin is the vitamin K dependent factor. यहाँ पे नोट करते हैं, मैं नोट कीजिएगा। Prothrombin is, prothrombin is vitamin K dependent factor, vitamin K dependent clotting factor, vitamin K dependent clotting factor है। प्रोथ्रोम्बिन क्या है? एक vitamin K dependent clotting factor है। याद रखने की बात है और इम्पोर्टेंट है, थोड़ा सा अंडरलाइन कर लीजिएगा इस बात को। ठीक है स्टूडेंट, अब नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट हम बात करते हैं जो प्रोथ्रोम्बिन है उसका प्रोडक्शन कहाँ पे होता है। तो प्रोथ्रोम्बिन का जो प्रोडक्शन होता है वो होता है लीवर के अंदर। ठीक है, प्रोथ्रोम्बिन का जो प्रोडक्शन हो रहा है वो कहाँ होता है? लीवर के अंदर होता है। ठीक है, लीवर हमारी बॉडी का सबसे ज़्यादा मेटा, सबसे बड़ा मेटाबोलाइज ऑर्गन है। और ये जो क्लोटिंग फैक्टर है प्रोथ्रोम्बिन है, प्रोथ्रोम्बिन क्या है? नेसेसरी क्लॉट फॉर्मेशन के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी क्लोटिंग फैक्टर होता है। ठीक है, क्लोटिंग फैक्टर की पूरी एक चेन होती है, अगर वो चेन इनकम्प्लीट रह जाती है अभी, या अगर कोई सा भी एक भी अगर उस चेन के अंदर से कोई भी एक क्लोटिंग फैक्टर है वो अगर मिसिंग होता है तो पूरा पूरा का पूरा क्लोट फॉर्मेशन का जो मैकेनिज्म है वो इनकम्प्लीट होता है और क्लोट का फॉर्मेशन है वो नहीं हो पाता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट हम बात करते हैं कि prothrombin time, PT, PT, PT मतलब प्रोथ्रोम्बिन टाइम, ये जो टेस्ट है PT वाला जो टेस्ट है वो हमें क्या बताता है कि क्लोट, ब्लड का क्लोट होने के लिए कितना टाइम चाहिए, ठीक है। ब्लीडिंग टाइम के बाद क्लोट फॉर्मेशन के लिए हमें कितना टाइम चाहिए, वो टाइम बताता है, कौन बताता है, क्लोट, ये प्रोथ्रोम्बिन टाइम, ठीक है। Prothrombin time measure the amount of amount, amount of time for clot formation, कि क्लोट फॉर्मेशन के लिए कितना टाइम रिक्वायर्ड है, time required for clot formation, time required for clot formation, कि क्लॉट फॉर्मेशन के लिए कितना टाइम है वो रिक्वायर्ड होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंडिकेशन कि कौन कौन से ऐसे केस है जिनके अंदर हमें क्लोटिंग फैक्टर्स की या PT INR test की हमें जरूरत पड़ती है, ठीक है। PT INR test अब बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट है स्टूडेंट, ध्यान रखिएगा, और बहुत बार इसमें से एमसीक्यू पूछे जाते हैं। तो पहला, सबसे पहला इंडिकेशन है clotting system dysfunction. Students clotting system dysfunction का मतलब हो गया अगर कोई भी जैसे हीमोफीलिया वगैरह है, हीमोफीलिया है, उसके अंदर क्लोटिंग फैक्टर्स की डिफिशियंसी होती है, ठीक है। साथ ही साथ कोई अगर other mechanism, other, other blood disorder हो, तो जैसे कि डीआईसी भी होता है, ठीक है, डिसेमिनेटेड इंट्रावेस्कुलर कोएगुलोपैथी, इस कंडीशन के अंदर हमें क्या जरूरत पड़ती है, क्लोटिंग मैकेनिज्म है वो इम्पेयर्ड हो जाता है और हमें PT INR test उसको आइडेंटिफाई करना पड़ता है। साथ ही साथ लीवर डिजीज के अंदर। नेक्स्ट है लीवर डिजीज। स्टूडेंट अभी हमने बात की थी कि प्रोथ्रोम्बिन प्रोड्यूस कहाँ से हो रहा था, लीवर से, produce by liver, produce by liver. अब जो चीज़ लीवर से प्रोड्यूस हो रही है, तो अगर लीवर डिजीज है किसी पेशेंट को, मान लीजिए सी एल डी बोलते हैं, C L D, C L D का मतलब हो गया chronic liver disease, chronic liver disease. अब क्रोनिक लीवर डिजीज की स्टूडेंट्स आप बात कर रहे हो, अगर आप क्रोनिक लीवर डिजीज की आप बात कर रहे हो तो क्रोनिक लीवर डिजीज अगर किसी पेशेंट को है तो उस पेशेंट के अंदर क्या नहीं हो पाएगा, प्रोथ्रोम्बिन का प्रोडक्शन ही नहीं होगा। अब अगर प्रोडक्शन, प्रोथ्रोम्बिन का प्रोडक्शन नहीं होगा तो उस सिचुएशन के अंदर क्या होगा, क्लोटिंग मैकेनिज्म वो क्या हो जाएगा, इम्पेयर्ड हो जाएगा। तो जरूरत है अगर किसी इंडिविजुअल को, किसी भी पेशेंट को अगर लीवर डिसऑर्डर है तो उस कंडीशन के अंदर हमें क्या करना पड़ेगा, प्रोथ्रोम्बिन टाइम या PT INR test है वो करना पड़ता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं विटामिन के डिफिशियंसी। अभी हमने बोला कि प्रोथ्रोम्बिन है वो तो टोटली विटामिन के पे डिपेंडेंट क्लोटिंग फैक्टर है, ठीक है, because, because Prothrombin dependent on the vitamin. अब क्या होता है कि प्रोथ्रोम्बिन है वो क्या हो रहा है, विटामिन के के ऊपर डिपेंडेंट है। प्रोथ्रोम्बिन क्या है, विटामिन के के ऊपर डिपेंडेंट है। इस वजह से वहाँ पर स्टूडेंट्स आपको ज़रूरत पड़ेगी कि विटामिन के डिफिशियंसी अगर किसी पेशेंट को है तो उस सिचुएशन के अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, P T I N R test है वो करना होता है। नॉर्मली विटामिन के है, विटामिन के है वो क्या होती है, इंटेस्टाइन में सिंथेसिस, नॉर्मल जो फ्लोराज होते हैं, नॉर्मल फ्लोराज होती हैं वो बनाते हैं, normal sorry normal flora of intestine, जो इंटेस्टाइन के जो नॉर्मल फ्लोराज हैं वो बनाते हैं, किसको बनाते हैं, विटामिन के के सिंथेसिस को करते हैं। और विटामिन के जरूरी होता है हमारे ब्लड के क्लोट फॉर्मेशन के लिए। क्यों? क्योंकि इसकी विटामिन के पर डिपेंडेंट कौन सा क्लोटिंग फैक्टर है, प्रोथ्रोम्बिन जो क्लोटिंग फैक्टर है वो विटामिन के के ऊपर डिपेंड होता है। नेक्स्ट हमारा बचता है D I C, disseminated intravascular coagulopathy. अगर किसी भी रीज़न की वजह से डी आई सी हो रहा है, किसी भी डिजीज कंडीशन की वजह से, तो डी आई सी का पता लगाने के लिए भी हमें क्या करना पड़ेगा, P T I N R test है वो करना होता है। अगर डी आई सी वगैरह है तो इस इन सिचुएशंस के अंदर क्या होता है, जो माइक्रो सर्कुलेशन है वहाँ पर क्लोट का फॉर्मेशन हो जाता है और मेजर सर्कुलेशन के अंदर क्या होता है, ब्लीडिंग टेंडेंसी है वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, क्योंकि क्लोटिंग फैक्टर सारे वहाँ पे माइक्रो माइक्रो सर्कुलेशन के अंदर क्या होता है, चले जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि P T I N R जो टेस्ट है, जो P T I N R test है वो क्या होता है, वारफेरिन सोडियम की जो थेरेपी होती है, वारफेरिन सोडियम की जो थेरेपी होती है, warfarin sodium therapy. अब warfarin sodium therapy की इफेक्टिवनेस को बताने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, warfarin sodium therapy है उसकी इफेक्टिवनेस को पता करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, P T I N R test किया जाता है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि warfarin sodium therapy है, ये एक एंटीकोएगुलेंट थेरेपी है, सॉरी एंटीकोएगुलेंट थेरेपी, ये क्या है, एक एंटीकोएगुलेंट थेरेपी है। और एंटीकोएगुलेंट थेरेपी है ये क्या करती है, ब्लड थिनर का काम करती है, ब्लड थिनर का काम करती है और ये ओरली एडमिनिस्टर की जा सकती है। Warfarin warfarin can be orally administered, but heparin है वो कभी भी ओरली नहीं दिया जा सकता है, क्योंकि अगर आप हिपेरिन को ओरली देते हो तो वो गैस्ट्रिक एसिड जो है एच सी एल, उससे क्या हो सकता है, डिनेचर्ड हो सकता है और वो अपना इफेक्ट हो सकता है। इसीलिए वारफेरिन को आप ओरली एडमिनिस्टर कर सकते हो, ठीक है। और वारफेरिन है, वारफेरिन वो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है Warfarin is contraindicated in pregnancy. Pregnancy के अंदर वारफेरिन क्या होता है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होता है। स्टूडेंट वारफेरिन कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है किस किस के अंदर, प्रेगनेंसी के अंदर, बिकॉज ये क्या करता है, टेराटोजेनिक इफेक्ट कोज करता है। ये क्या कोज करता है, टेराटोजेनिक इफेक्ट्स। टेराटोजेनिक इफेक्ट्स का मतलब होता है कंजेनाइटल डिफेक्ट्स, डिफेक्ट और malformation may occur in baby, in fetus. बच्चे के अंदर कंजेनाइटल डिसऑर्डर हो सकता है, कंजेनाइटल मालफॉर्मेशन हो सकता है, कंजेनाइटल डिफेक्ट कॉज कर सकता है। तो इसीलिए प्रेगनेंसी के अंदर ये क्या होता है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होता है, ठीक है। प्रेगनेंसी के अंदर ये क्या होता है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो ऐसे, ऐसे इंडिविजुअल जो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, जो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स अपनी डाइट के अंदर ज़्यादा, ज़्यादा लेते हैं, तो वो उन, उन, उन उससे क्या होता है, उन, वो लोग क्या करते हैं, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स क्या करती है, विटामिन के के, विटामिन के के एब्जॉर्प्शन को क्या कर देती है, इंक्रीज कर देती है, जिसकी वजह से क्या हो जाता है, विटामिन के का एब्जॉर्प्शन है वो इंक्रीज होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो प्रोथ्रोम्बिन टाइम है वो और भी कम हो जाता है, ठीक है, और भी कम समय के अंदर और भी जल्दी हमारा क्लोट फॉर्मेशन होने लगता है, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ से भी एमसीक्यू आपको मिल सकता है कि क्या डाइट है वो प्रोथ्रोम्बिन टाइम या PT INR test को अफेक्ट करती है। तो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स है उनके अंदर क्या होता है, विटामिन के होता है, vitamin K, green leafy vegetables क्या करती है, विटामिन के को, एक विटामिन के के एब्जॉर्प्शन को क्या करती है, बढ़ाती है। विटामिन के का जितना एब्जॉर्प्शन होगा उतना क्लोट है वो जल्दी बनना शुरू हो जाता है, ठीक है। मैंने अभी बता ही दिया आपको कि वारफेरिन है वो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है प्रेगनेंसी के अंदर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है स्टूडेंट, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, ठीक है। और जब भी हम किसी पेशेंट को, जब भी हम किसी पेशेंट को warfarin therapy दे रहे हैं, ठीक है, तो warfarin therapy जब भी आप किसी पेशेंट को दे रहे हो तो उस कंडीशन के अंदर आपको PT INR test करना है, ठीक है। वारफेरिन के साथ आपको क्या करना है, PT INR test करना है। और PT INR test करके आपको ये देखना है कि प्रोथ्रोम्बिन टाइम, प्रोथ्रोम्बिन टाइम और PT INR है उनका लेवल डेढ़ से दो गुना अगर बढ़ रहा है तो वो नॉर्मल है। जब आप warfarin sodium therapy अगर किसी पेशेंट को चल रही है और उस टाइम पे आप क्या कर रहे हो, पेशेंट के PT INR test कर रहे हो, उस टाइम पे अगर PT INR की, PT INR अपनी नॉर्मल वैल्यू से डेढ़ से दो गुना ज़्यादा बढ़ चुका है तो वो नॉर्मल है। अगर इससे ज़्यादा है, मोर देन टू है, तो वहाँ पे ब्लीडिंग टेंडेंसी है वो क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे ध्यान रखना है हमें कि डेढ़ से दो गुना तक अगर आ रहा है तो नॉर्मल है। कब? अगर किसी पेशेंट को warfarin sodium therapy चल रही होती है, ठीक है। मैं आपको बताना चाहूँगा ठीक है, वारफेरिन, वारफेरिन है तो हमें करना है P T I N R. Warfarin अगर किसी पेशेंट को चल रहा है, ठीक है, अगर पेशेंट कोई warfarin therapy के ऊपर है तो उस कंडीशंस के अंदर हमें स्टूडेंट्स क्या करना होगा, P T I N R test करना। और अगर हमारा पेशेंट heparin therapy के ऊपर है, heparin therapy पे है, तो हमें करना पड़ेगा A P T T, activated partial thromboplastin time, ठीक है। साथ के साथ दूसरी बात ध्यान रखने की है, अगर आप P T I N R test कर रहे हो वारफेरिन के साथ, आप P T I N R test कर रहे हो, आपका पेशेंट warfarin therapy के ऊपर है, उसके बाद अगर आप टेस्ट कर रहे हो तो अगर P T I N R की वैल्यू अगर नॉर्मल डेढ़ से टू टाइम ज़्यादा है तो वो क्या कंसिडर होगा, नॉर्मल के अंदर, वो कंसिडर होगा आपका नॉर्मल के अंदर। ले और यही इसी पे, यही सेम है, इस पे भी डेढ़ से दो गुना टू टाइम अगर किसी पेशेंट को हिपेरिन चल रहा है और उसका ए PT की वैल्यू डेढ़ से दो गुना अगर बढ़ गई है, ठीक है, डेढ़ से दो गुना अगर बढ़ गई है तो कोई दिक्कत नहीं है, ये दोनों कंडीशंस क्या है, नॉर्मल है, ठीक है स्टूडेंट। मैं आपको जो बताना चाह रहा हूँ I hope आप गेट कर पा रहे हो, समझ पा रहे हो उस चीज़ को, ठीक है, नॉर्मल है। अगर वो दो से ज़्यादा टू टाइम, टू टाइम से अगर वो मोर हो रही है तो वहाँ पर रिस्क ऑफ ब्लीडिंग है वो इंक्रीज हो जाता है, risk of bleeding, risk of bleeding है वो क्या हो जाता है स्टूडेंट्स, इंक्रीज हो जाता है। और हमें क्या करना पड़ेगा, ब्लीडिंग जो warfarin therapy या heparin therapy को हमें ग्रेजुअली टेपर करके हमें क्या करना पड़ेगा, स्टॉप करना पड़ेगा, ताकि P T I N R और ए PT की वैल्यू है वो नीचे की तरफ या नॉर्मल रेंज के अंदर आ जाए। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कि P T I N R, A P T T, मतलब P T I N R जो हमारा टेस्ट है उसकी नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है। जो P T I N R test है, normal value P T I N R की बात करें तो ग्यारह से लेकर के बारह पॉइंट पाँच सेकेंड तक वो नॉर्मल है। ग्यारह से लेकर के बारह पॉइंट पाँच मतलब ग्यारह से बारह तक वो <coughs> सॉरी नॉर्मल है। लेकिन अगर warfarin therapy चल रही है तो अब ये डेढ़ गुना, डेढ़ से दो गुना, तो ये हो गया आपका बाईस आ जाएगा, बाईस से लेकर के पच्चीस छब्बीस तक अगर ये वैल्यू है, अगर आ रही है आपकी सेकंड, अगर ये ला-, ये जा रहा है आपका I N R अगर बाईस से छब्बीस तक के बीच में जा रहा है तो ये नॉर्मल है। कब है normal? When with warfarin. Warfarin अगर चल रहा है पेशेंट को, आपके पेशेंट को अगर वारफेरिन चल रहा है तो उस कंडीशन के अंदर ये नॉर्मल है। I N R की बात करो तो नॉर्मल जो इंटरनेशनल नॉर्मलाइज रेशियो होता है वो कितना होता है स्टूडेंट, जीरो पॉइंट एट टू लेकर के 1.2 तक नॉर्मलाइज रेशियो होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपको डायरेक्ट एमसीक्यू देखने को मिल सकता है, तो थोड़ा सा ध्यान से रखिएगा, ठीक है। एक लास्ट नोट लिखा हुआ है, ठीक है, कि जब भी हमारा पेशेंट, जब भी हमारा पेशेंट, अगर कोई पेशेंट है और उस पेशेंट का जो PT प्रोथ्रोम्बिन टाइम है वो 25 सेकंड से ज़्यादा, मोर देन 25 सेकंड, और आईएनआर है वो 3 से ज़्यादा हो चुका है, आईएनआर अगर वो 3 से ज़्यादा हो चुका है तो उस कंडीशन के अंदर हमें क्या करना है, अगर वारफेरिन थेरेपी ले रहा है तो भी, वारफेरिन थेरेपी ले रहा है तो भी, तो हमें क्या करना है, इनिशिएट द ब्लीडिंग प्रिकॉशन। मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि अगर डेढ़ से दो गुना, डेढ़ से दो गुना के बाद भी अगर आप वारफेरिन थेरेपी के बाद भी अगर PT का लेवल बढ़ता जा रहा है, PT INR है उसकी रेंज है वो बढ़ती जा रही है डेढ़ से दो गुना, मतलब अगर वारफेरिन 25 सेकेंड वार मतलब PT है वो वारफेरिन के साथ अगर 25 सेकेंड तक है तब तक ठीक है, लेकिन अगर वो मोर देन 25 सेकेंड जा रहा है, साथ के साथ जो आईएनआर है वो जा रहा है 3 से ऊपर, तो इस सिचुएशन के अंदर क्या होगा, रिस्क ऑफ ब्लीडिंग है वो पेशेंट के अंदर क्या हो जाता है स्टूडेंट, इंक्रीज हो जाता है। Risk of bleeding, risk of bleeding increase, risk of bleeding वो क्या हो जाता है स्टूडेंट, इंक्रीज हो जाता है। और उस सिचुएशन के अंदर हमें क्या करना पड़ता है, stop the, stop the anticoagulant therapy, stop the anticoagulant therapy. Anticoagulant therapy को हमें क्या करना पड़ेगा स्टूडेंट, स्टॉप करना पड़ता है। आज की क्लास में इतना ही। आई होप मेरे द्वारा प्रोवाइड किया गया PT INR के ऊपर जो भी लेक्चर वीडियो है ये आपकी nursing officer recruitment examination की प्रिपरेशन में आपकी हेल्प करे। Please like, share and subscribe. Thank you so much students.